सो वेलकम बैक दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आपने कहा और हमने सुना, यस आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे 10th पास, 12th पास और एनी ग्रेजुएट लेवल की जॉब पे, और स्पेशली सरकारी जॉब जहां पे आपकी अच्छी सैलरी हो। तो आज की जो जॉब है वो ESIC पे निकली है, जो कि बहुत रेपुटेटेड ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया गवर्नमेंट की। और यहाँ पे अगर आप 10th पास हैं आपके लिए जॉब है एमटीएस लेवल की। अगर आप 12th पास हैं तो आपने सुना होगा स्टेनोग्राफर, तो यस यहाँ पे स्टेनोग्राफर की जॉब। और आपने एक और यहाँ पे प्रोफाइल सुनी होगी LDC, lower division clerk, yes वहां पे भी ये जॉब है। एक यूडीसी भी होती है आपकी अपर डिवीजन क्लर्क, यस वहां पे भी जॉब है। तो यस इन सभी प्रोफाइल पे यहाँ पे जॉब निकली है। क्या से अप्लाई करना है, क्या टर्म एंड कंडीशन है, क्या एग्जाम का नोटिफिकेशन निकला है और किस तरीके से आपको ये जॉब मिलेगी, ए टू जेड सारा एनालिसिस यहीं पे करेंगे। इसलिए वीडियो को आपको जल्दी से जल्दी लाइक करना है। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं 2000 लाइक्स का। यहाँ पे ना इस टारगेट को रखने का सबसे बड़ा मोटिव यही है, I really want to know कि आप में से कितने सारे पर्सन इतने एनर्जेटिक, कितने एंथुसियास्टिक है, अगर उन्हें कोई भी गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उसको वो पूरा देखते हैं और साथ में वीडियो को लाइक करके ये भी बताते हैं कि उनको इस टाइप की और अपॉर्चुनिटी टाइम टू टाइम चाहिए। तो अगर आप रियल में इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome back to PSU and government job vacancy result. मैं सचिन चौहान आपके लिए लेके आ चुका हूं ESIC recruitment 2022 की अपडेट। आपका ESIC स्टैंड करता है एम्प्लॉयमेंट स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन से, जो कि आपका एम्प्लॉयमेंट का इंश्योरेंस से रिलेटेड वर्क रहता है, पर आपको उस पर मेजरली फोकस नहीं करके अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग अपनी प्रोफाइल पर फोकस करना है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सबसे पहले बात करें लोकेशन की, तो 10 से ज्यादा स्टेट के अंदर ये जॉब निकली है। वो सभी स्टेट के आप नेम यहाँ पे देख सकते हैं, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी आप ये चीजें देख सकते हैं, नीचे आपको यूआरएल लिंक मिलेगा और जब आप पेज नंबर 5 पे जाइएगा वहां पे आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस करते हैं कि एग्जैक्टली क्या-क्या यहाँ पे प्रोफाइल है। तो सबसे पहले यहाँ पे प्रोफाइल जो निकली है वो आपकी एमटीएस। एमटीएस की जो प्रोफाइल होती है वहां पे अगर आप 10th पास हैं आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई स्पेशल स्किल सेट की डिमांड नहीं करी गई है। सेकंड प्रोफाइल आपकी निकली है स्टेनोग्राफर की। स्टेनोग्राफर के अंदर अगर आप 12th पास हैं आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे आपकी ना स्पीड अच्छी होनी चाहिए। अगर यहाँ पे मैं स्पीड की बात करूं तो आपके 10 मिनट के अंदर 80 वर्ड पर मिनट स्पीड यहाँ पे होनी चाहिए। वो सारी चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं, जो कि आपका जब तीसरा टेस्ट होगा, मैं अभी आपको टेस्ट का नंबर भी बताऊंगा, तीसरा टेस्ट क्यों बोल रहा हूं। जब आपका तीसरा टेस्ट होगा जिसे हम स्किल टेस्ट कहते हैं, वहां पे आपका स्टेनोग्राफर का स्पेशली टेस्ट लिया जाएगा। तो जिसके अंदर ट्रांजैक्शन स्पीड की बात करें तो 50 इंग्लिश के लिए, 60 हिंदी के लिए आपके लिए डिमांड करी जाएगी। बात करते हैं अपनी तीसरी प्रोफाइल की, जो कि आपकी निकली है यूडीसी की, जिसको मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपका upper division clerk. Upper division clerk के अंदर आपकी ग्रेजुएशन मैंडेटरी कंप्लीट होनी चाहिए और साथ में आपकी टाइपिंग स्पीड जरूर होनी चाहिए, क्योंकि मेजरली वर्क आपका टाइपिंग से रिलेटेड होने वाला है। हाँ, अगर आपको एक्सेल वगैरह की नॉलेज है, पावर पॉइंट की नॉलेज है, तो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाले हैं, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया जो आपका तीसरा टेस्ट होगा, जो स्किल टेस्ट है, वहां पे इन सब चीजों को मॉनिटर डेफिनेटली किया जाएगा।
अब यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कशन करते हैं पर्टिकुलर जॉब की ओवरव्यू से रिलेटेड। ये सारी की सारी जॉब जो आपकी ग्रुप सी से बिलोंग करती हैं, आपका इंटरव्यू नहीं होगा, जस्ट आपका एग्जाम होगा। एग्जाम को तीन पैटर्न में डिवाइड करा गया है, कौन कौन से पैटर्न है सिलेक्शन वाले वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले आपका एज लिमिट का क्राइटेरिया भी मैं कंप्लीट करवा देता हूँ। देखो 18 से 25 वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं अगर आप अंडर ग्रेजुएट हैं, मतलब यहाँ पे अगर आप एमटीएस और स्टेनोग्राफर के अंदर अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे यूडीसी के अंदर जा रहे हैं, अपर डिवीजन क्लर्क के अंदर जा रहे हैं, तो 18 से 27 एज तक के लिमिट के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी का भी थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस रहेगा। अगर आप एमटीएस के लिए अप्लाई करते हैं तो that time your salary around 18 से छप्पन हजार होगी। अगर आप यूडीसी पे जाते हैं तो उस टाइम पे आपकी सैलरी पच्चीस हजार से इक्यासी हजार रुपए होगी। देखो सैलरी वाला जो पार्ट है ना वो डिपेंड करता है आपकी लोकेशन क्या है, क्योंकि जो आपके अलाउंसेस होते हैं उस पर बहुत ज्यादा डिपेंड करते हैं। बट don't worry, आपको H R A, P A, D A जितने भी बेनिफिट और अलाउंसेस मिलते हैं वो सारे यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट है वो फिफ्टीन ऑफ फैब है, तो उससे पहले आपको जरूर अप्लाई करने से एक चीज आपको क्लियर होगी होगी कि एवरी सिंगल जॉब जो government एंड PSU सेक्टर में निकलती है उसकी डेडलाइन होती है। That's why I am saying कि आप चैनल पे कभी भी आओ, हो सकता है वीडियो आप 16 फरवरी को देखो तो आपके लिए तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकल चुकी है, बट don't worry आपके लिए आ जाएगी अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करेंगे। तो आपको बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलना है। अब आप एप्लीकेशन की सारी इंफॉर्मेशन तो जान चुके हो, तो एप्लीकेशन फीस भी आपको पता होनी चाहिए। अगर आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज पे करने हैं। अगर आप एससी, एसटी और वुमेन कैंडिडेट है तो जस्ट आपको टू फिफ्टी रुपीज यहाँ पे पे करने हैं, जो कि आपका ऑनलाइन आप फॉर्म फिल करोगे तो वहां पे आपको ये सारी चीजें पे करनी है। ये कोई भी ऐसा नहीं है कि आपसे चार्ज लिया जा रहा है। आप सभी को पता है government एंड PSU सेक्टर के अंदर कुछ ये आपका एप्लीकेशन चार्ज लेते हैं, तो ये उसी का पार्ट है। तो ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन अब मैं आपको दे चुका हूं। अब थोड़ी सी डिटेल में हम डिस्कशन करते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसीजर को लेके। देखो जॉब की इन्फॉर्मेशन मिलने से जॉब कभी नहीं मिलती, आपको उसके लिए एलिजिबल होना पड़ता है, उसके लायक होना पड़ता है, तो उसके लिए आप एग्जाम देते हो। तो एग्जाम को तीन पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया है, phase one, phase two and phase three. मैं तीनों पार्ट को डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं फेज वन की। फेज वन आपका बेसिक टेस्ट होता है, जिसे हम टीयर वन भी बहुत बार बोलते हैं, जहां पे आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टोटल स्कोर आपका 200 होता है। चार आपके यहाँ पे सब्जेक्ट होते हैं और एक घंटे का समय आपको मिलता है। तो चारों सब्जेक्ट के अंदर आपका पहला सब्जेक्ट आपका रीजनिंग, देन आपका मैथ्स, देन आपका जीएस जो हो गया और देन आपका यहाँ पे इंग्लिश हो गया। तो इन चारों सब्जेक्ट के आपके क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे, 100 क्वेश्चन होंगे, 200 स्कोर होगा, एक घंटा होगा। यहाँ पे आपको मैक्सिमम स्कोर करना है। तो आपका जो फेज वन है या आप टीयर वन कहेंगे वो कंप्लीट हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट स्टेज पे चलते हैं जो आपका स्टेज टू आ जाएगा, मतलब आपका एग्जाम टू या आप इसे टीयर टू भी कह सकते हैं। यहाँ पे हम थोड़े से एडवांस लेवल पे आ जाएंगे, जो आपके सब्जेक्ट है वो सेम होंगे और यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपसे 200 पूछे जाएंगे। टोटल स्कोर भी यहाँ पे आपका 200 ही होगा। यहाँ पे टोटल ड्यूरेशन ऑफ टाइम आपको दो घंटे मिलेंगे। देखो स्टेज वन का एग्जाम और स्टेज टू का एग्जाम दोनों के एग्जाम 200-200 नंबर के हैं। वन फोर वन फोर आपकी नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे होगी, तो मेक श्योर अगर क्वेश्चन आता है तो अच्छे से उसे करें, नहीं आता तो छोड़ दें, नेगेटिव मार्किंग में आप ना जाएं। तो आपका स्टेज वन, स्टेज टू दो सौ, दो सौ नंबर के हो गए हैं। देन आपके यहाँ पे स्टेज तीन भी होगा।
स्टेज वन क्लियर करते हो तो आप स्टेज टू के अंदर एंट्री करोगे, स्टेज टू क्लियर करते हो तो आप स्टेज थ्री या एग्जाम थ्री के अंदर एंट्री करेंगे। एग्जाम थ्री की अगर मैं बात करूँ, ये टोटली आपके स्किल एग्जाम रहेगा जहां पे आप जिस पर्टिकुलर प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग होगा। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं एलडीसी यूडीसी के लिए तो आपका टाइपिंग मेन रहेगा। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं स्टेनोग्राफर के लिए तो आपकी स्टेनोग्राफर की स्पीड यहाँ पे इंपॉर्टेंस रहेगी। साथ में यहाँ पे आपका पावर पॉइंट और एक्सेल की नॉलेज भी आपकी चेक करी जाएगी। जो आपका एग्जाम तीसरा है, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ टाइम आपको तीस मिनट मिलेंगे और टोटल नंबर ऑफ स्कोर आपका फिफ्टी रहेगा, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड फिफ्टी। तो अगर मैं टोटल करूँ तो फोर फिफ्टी में साढ़े चार सौ में से जो पर्सन मैक्सिमम स्कोर करेगा उसको यहाँ पे जॉब मिल जाएगी। अब जॉब की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, जिससे आपको पता चले कि आपके सिलेक्शन के चांसेस कितने ज्यादा हैं। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे चार हजार बत्तीस है, मतलब चार हजार से ज्यादा यहाँ पे वैकेंसी निकली है तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। बहुत ऑसम अपॉर्चुनिटी आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन में सारी दे चुका हूँ। स्टिल you want कि अगर मैं आपको थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन दूं तो डोंट वरी, नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमसे बिंदास पूछ सकते हैं। आपके स्पेशल रिक्वेस्ट से मैंने दो तीन चीजें और एड ऑन कर दिया आपके बिना कहे। पहली चीज आपका सिलेबस, कि अब आपको सिलेबस के लिए कहीं नहीं जाना, आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे, सिंगल क्लिक करेंगे, आपको पूरा सिलेबस वहां पे मिल जाएगा कि आपका ये सिलेबस है, ये सब्जेक्ट है, इसकी आपको प्रिपरेशन करनी है। सेकंड पार्ट आपका यहाँ पे आता है जो कि है आपका कि यार लेवल ऑफ क्वेश्चन कैसा होगा, एग्जाम की प्रिपरेशन तो कर रहे हो। तो यहाँ पे मैं वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन के चार ऑप्शन आपके पास होंगे और नीचे कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कौन सा सही आंसर है विद एक्सप्लेनेशन। तो यहां से मैं ये भी आइडेंटिफाई कर पाऊंगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। तो ये वो क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में करना है, जिससे मैं आइडेंटिफाई कर पाऊं कि आप सही ट्रैक पे हैं या नहीं। अगर आप ऊपर नीचे हैं तो वो भी आपको क्लियरली पता चल जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। मैं सचिन चौहान आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद।